ये आज के इस वीडियो में हम बताएंगे इंडियन पोस्ट रिक्रूटमेंट 2023 के बारे में। तो इनसे रिलेटेड क्या क्या और ये लंबी वैकेंसीज है, कितनी वैकेंसीज है, तो चालीस हज़ार आठ सौ नवासी पदों पर भर्ती आने वाली है। तो मैं बता दूं जिसमें आपको ब्रांच पोस्ट मास्टर है, असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर की वैकेंसी आने वाली है, डाक सेवक और पोस्ट की वैकेंसीज आने वाली है, जिसके अंतर्गत आपको जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए सौ रुपये फीस होगा। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए <clears throat> अभी कोई नहीं होगा। फिर उसके बाद बता दें हैं अप्लीकेशन करेक्शन फॉर्म तो देखिए 27 जनवरी से ही भरने का फ्लफ है। लास्ट डेट 16 फरवरी, लास्ट डेट आपको भी सारा क्राइटेरिया आपको भर देना है। फरवरी लास्ट में आपका एग्ज़ाम होगा। अब मैं बता दूं कि ये जॉब लोकेशन आपको ऑल इंडिया में रहेगा। बात करते हैं एज लिमिट की, तो एज लिमिट आपका जो है 18 से 40 साल होना चाहिए। एज रिलेशनशिप आपको मिलेगा। नेक्स्ट क्राइटेरिया की बात करते हैं हम। नेक्स्ट क्राइटेरिया क्या है, इसमें नंबर ऑफ पोस्ट की बात करते हैं तो चालीस हज़ार आठ सौ नवासी पोस्ट है लगभग। नेक्स्ट बात करते हैं इसमें कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन है, तो Indian postman has notification of recruitment of Indian postal branch post master की जो सारी डिटेल्स दी गई हैं। तो मैं बता दूं कि जनरल का अठारह हज़ार एक सौ बाईस पोस्ट है, A V S E W S candidate का तीन हज़ार नौ सौ पचपन पोस्ट है, ओबीसी कैंडिडेट का आठ हज़ार दो सौ पचासी पोस्ट है, एससी का छः हज़ार बीस पोस्ट है, एससी का तीन हज़ार चार सौ छिहत्तर पोस्ट है, पी डब्ल्यू डी ए का दो सौ बानवे पोस्ट है, पी डब्ल्यू डी बी का जो है दो सौ नब्बे पोस्ट है, पी डब्ल्यू डी सी का दो तीन सौ बासठ पोस्ट है और सत्तासी पोस्ट है। पे स्केल की बात करते हैं तो आपको हाई स्कूल के साथ साथ जो है सारी क्राइटेरिया दी गई है, एज़ पर रूल के हिसाब से आपको मिलेंगी। तो आपको बता दें कि अभी आपको सारी सिस्टम भरनी है, जैसे एसएससी मार्क्स मेमो के सर्टिफिकेट में फ़ोटो की बात करते हैं तो 200 केबी का फ़ोटो रहना चाहिए। अगर आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट है तो उसको भी 200 केबी के भी होना चाहिए। कम्युनिटी सर्टिफिकेट की बात करते तो वो भी 200 केबी के। फ़ोटो की बात करते हैं तो 50 केबी, वो भी दो सौ गुणे तीस, दो सौ तीस पिक्सल साइज का। सिग्नेचर भी आपको 50 केबी का होना चाहिए। सर्टिफिकेट आप डिसेबिलिटी यदि आप अयोग्य हैं या मतलब विकलांगता है तो उसको भी आपको 200 केबी का फ़ोटो लगना चाहिए। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट ज़रूर करिए। यदि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद मित्रों।